Welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? ठंड चालू हो गई है और इस ठंड में यदि हमें लहसुन की चटनी और गरम गरम मूंग दाल का चिल्ला मिल जाए तो क्या कहने। तो चलिए आज मैं आपके साथ अपने यहाँ किस तरह से लहसुन की चटनी बनती है उसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। ये लोग बहुत पसंद करते। सामग्री देख लेती हूँ। दो कल, दो गांठ लहसुन की जो होती है वो लेंगे, उसकी सारी कलियां को अलग करेंगे, आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के छिलका उतार लेंगे। वन फोर्थ कप हम नॉर्मल बादाम लेंगे। टाइम में मैं आम का अचार ली हूँ जिसकी गुठली मैं निकाल दी हूँ। ये तीन फाक आम का अचार है, इसकी जगह पे आप आमचूर भी ले सकते हैं। नमक, लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी। लाल मिर्ची, लाल मिर्ची थोड़ी ज्यादा लगेगी। यदि आपको कलर चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लगेगी। वन फोर्थ कप mustard oil मैं कढ़ाई में डाल के गरम करूंगी। मस्टर्ड ऑयल में ही ये चटनी बहुत अच्छी बनती है। जीरा क्रैकल होने दूंगी। साथ ही मैं मिक्सी के जार में बादाम, अचार और लहसुन को डाल करके थोड़ी पानी डाल के पेस्ट बना लूंगी। जीरा क्रैकल होने के बाद बादाम, लहसुन और अचार का जो मैं पेस्ट तैयार की थी वो मैं तेल में ऐड कर दूंगी। मिक्सी की जार में थोड़ी सी पानी डाल करके जो पेस्ट थोड़ी सी फंसी हुई है मिक्सी के जार में उसे भी मैं अच्छी तरह निकाल के कढ़ाई में ही ऐड कर दूंगी। अब इन चीजों को चला के अच्छी तरह भून लूंगी। मैं सामग्री में धनिया पाउडर बताना भूल गई थी। आप तीन चम्मच इसमें धनिया पाउडर यूज, यूज कीजिएगा। ये देखिए मैं तीन चम्मच धनिया पाउडर ऐड की हूँ। साथ में हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची, लाल मिर्ची थोड़ी ज़्यादा लगेगी। लाल मिर्ची से ही इसमें टेस्ट और कलर दोनों आता है, तो वो तीन से चार चम्मच आप डालिएगा। इसके बाद स्वादानुसार नमक। ये चटनी बना के आप इसे अच्छी तरह स्टोर कर सकते हैं। फ्रीज के बाहर ये चार पांच दिन रहती है और फ्रीज में तो आप महीनों स्टोर कर सकते हैं। तो आप ढेर सारी बना के स्टोर कर दीजिए। ठंड के दिनों में लिट्टी के साथ, चिल्ले के साथ ये गरम-गरम बहुत ही स्वाद लगती है और लहसुन की वजह से बॉडी को हीट भी देती है, है ना। अब इसे मैं अच्छी तरह पकाऊंगी जब तक तेल ऊपरी सतह पे तैरने न लगे तब तक।
लाल मिर्ची थोड़ी कम लग रही थी तो मैं और यूज़ की हूँ। मैं काश्मीरी लाल मिर्च यूज़ नहीं की हूँ, नॉर्मल लाल मिर्ची ही डाल रही हूँ। ये चटनी थोड़ी तीखी होती है, चटपटी और स्वादिष्ट। एक बार खाइएगा ना तो रियली मैं चैलेंज करती हूँ, बार बार बनाने को जी करेगा। ढक्कन लगा के पकाऊंगी। थोड़ी देर ढक्कन लगा के पकाने के बाद मैं ढक्कन हटा दी हूँ। देखिए तेल कैसे सेपरेट हो गई है। अब मैं इसे थोड़ी देर और चलाऊंगी और थोड़ा और पकाऊंगी। थोड़ी देर और पकाने के बाद ये चटनी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। देखिए गाढ़ी गाढ़ी टेस्टी लहसुन की चटनी है ना, देखने में बहुत जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी थी। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे ज़रूर अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिए और यदि रेसिपी पसंद आती है तो इसे एक ट्राई ज़रूर दीजिए। आप इसे बना के स्टोर कर लीजिए और जब मन करे निकाल के खाइए और हमें बताना बिल्कुल मत भूलिए आपकी चटनी कैसी बनी थी, लहसुन वाली तीखी तीखी मज़ेदार।